Hi friends, welcome back to Yashika kitchen home channel. तो आज मैं आपके लिए एक रिव्यू लेकर आई हूँ पार्ले कंपनी का, और वो है cheeslings Monaco cheeseling जो बहुत चीज़ी है और बहुत ही tasty एंड यम्मी है, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं ये। और ये Monaco cheeseling क्लासिक्स है, और ये मुझे डेढ़ सौ ग्राम का डिब्बा पड़ा है, और इसका नेट वेट है सिक्सटी रुपीज़, जो मैंने ग्रॉसरी के आइटम में मंगवाया था ऑनलाइन। और ये बहुत ही tasty है, और इसमें जो भी इसमें मिला हुआ है वो आटा और मैदे से बना हुआ है ये। और इसमें ब्लैक पेपर है, गार्लिक पाउडर है, चीज़ है, बहुत tasty है ये। और बिल्कुल मिनी मिनी छोटे छोटे से आते हैं ये। और आप किसी भी टाइम खाइए, चाय के साथ खाइए इसको, टाइम पास के लिए बहुत अच्छा है। इसको खोल के दिखाती हूँ मैं, देखिए ये इस तरह से आता है। इसको आप मेहमान आते हैं तो आप इसको नाश्ते में दीजिए चाय के साथ, शाम को आप चाय के साथ पीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं ये। देखिए इस तरह से है ये, और इसमें चीज़ बहुत अच्छा है, इतना इतना tasty है, बहुत क्रंची है ये। तो आप इसको लेकर आइएगा, इसको आप बताइएगा मुझे कैसा लगा आपको ये वाला मेरा रिव्यू। और इससे आप काफ़ी सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं। इसको आप कोई कटलेट्स बनाते हैं तो आपको क्रश करके और इसको आप बना आराम से इसमें कर कोट करके बना सकते हैं। तो आज मैं फिर से आपके लिए इसमें इसकी एक रेसिपी लेकर आई हूँ। तो मैं एक bhel बनाऊँगी, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं cheeslings की रेसिपी। तो मैंने इस cheeslings का मैं इसमें रेसिपी में यूज़ करूँगी। तो मैंने एक बाउल ले लिया है और मैं इसमें अपने डाल दूँगी मुरमुरे जो हमारे आते हैं, जो हम bhel में डालते हैं अक्सर। तो ये मैं पैकेट्स वाले मुरमुरे थे मेरे ये, तो मैंने ये बाउल में निकाल लिए हैं। तो अब मैं इसकी bhel बनाऊँगी, मैं इसको यूज़ करूँगी। तो मेरे पास ये बॉयल्ड आलू है, एक आलू है, मैं इसमें यूज़ करूँगी। तो मैंने इसमें डाल दिया है एक आलू। और ये रोस्टेड मूंगफली है, इसको मैंने पहले से ही रोस्ट कर लिया था। बारीक कटा हुआ प्याज इसमें हम डाल देंगे। और ये हमारे अनार के दाने आधे मैं इसमें बचा कर रखूँगी गार्निशिंग के लिए। और अब मैं इसमें हमारी cheeslings डाल दूँगी, जो हमारा मेन जिसका मैंने रिव्यू बनाया है आज। तो ये देखिए मैं इसमें डाल दूँगी। और ये इसमें bhel में बहुत tasty लगते हैं। तो आप देखिए मैं इसको मिक्स कर देती हूँ। तो मैंने इसको ये मिक्स कर दिया है सभी को। और अब मैं इसमें डाल दूँगी हमारे धनिया की चटनी, जो मैंने पहले से ही बना रखी थी मेरी इसमें चटनी। मैं धनिया पुदीना की है ये चटनी, तो मैं इसमें इसमें डाल देती हूँ। और अब मैं इसमें डाल दूँगी सॉस। ये मेरा केचप है, टोमेटो केचप, इसको भी हम इसमें डाल देते हैं।
तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसमें मैं मिक्स करूँगी इसको। तो अभी मैं इसमें हमारा चाट मसाला डाल देती हूँ। तो मैंने चाट मसाला इसमें डाल दिया है। काफ़ी सारा चाट मसाला डाला है, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। चाट मसाला डालने के बाद में थोड़ा सा मैं इसमें नमक डालूँगी। सॉल्ट ऑफ़ टेस्ट स्वाद अनुसार डाल दीजिए और उसमें थोड़ी सी लाल मिर्च। काफ़ी चटपटा और तीखा बनेगा ये bhel हमारा। तो अब मैं इसको सभी को इस तरह से मिक्स कर देती हूँ। तो ये देखिए मेरा मिक्स हो गया है। तो अब मैं इसमें जो मेरे पास नमकीन थी, घर पर आपके पास जो भी नमकीन अवेलेबल हो, सेव हो, जो भी नमकीन हो, वो इसमें आप डाल दीजिए। तो मैंने इसमें मेरे पास खट्टा मीठा नमकीन थी तो वो मैंने इसमें डाल दिया है। और उसमें मैं धनिया पत्ती डाल दूँगी। तो देखिए तैयार है मेरी ये रेसिपी चीज़लिंग की, cheeslings bhel. बिल्कुल तैयार हो गई है खाने के लिए तो देखिए, अब मैं इसको मैंने जो कौन बना रखे थे कागज़ के तो मैं उसमें डाल दूँगी। तो ये देखिए, अब मैं इसमें डाल देती हूँ अच्छे से। आप भी इस तरह से आप बनाइए और बच्चों को तो ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। आप संडे का टाइम हो, हमारा जो चटर पटर हमें जो भूख लगती है, उसमें आप इस तरह से बनाइए सीजनिंग लेकर आइए और आप इसको वैसे भी खा सकते हैं इस तरह से भी खाइए। थोड़ा सा मैं इसको हाथ से क्रश कर दूँगी ऊपर से गार्निशिंग के लिए चीज़लिंग को और मैंने ऊपर से इसमें डाल दिया है गार्निशिंग के लिए। थोड़ा सा मैं अनार डालना डाल दूँगी इसमें। तो अनार के दाने डाल दिए हैं और थोड़ी सी धनिया पत्ती। तो देखिए मेरी तैयार है cheeslings bhel. तो मैंने दूसरा पैकेट ही मेरा तैयार कर लिया था तो इसको भी मैं गार्निश कर दूँगी चीज़लिंग से। और हमारे जो Monaco बिस्किट आते हैं, उसी का ही होता है ये चीज़लिंग छोटे छोटे से मिनी से बनते हैं ये माइक्रोवेव में और बहुत ही tasty लगते हैं ये तो आप इसको लेकर आइएगा। और देखिए मैंने तैयार कर ली है मेरी रेसिपी तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट्स करके और मेरा रिव्यू कैसा लगा आपको।